हेलो एवरीवन, आज डिस्कस करने वाले हैं Engineering Drawing के रिगार्डिंग। बिल्कुल बेसिक चीज़ें होती है जो कि हमें पता होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम लोग शीट्स ड्रॉ कर लेते हैं लेकिन जो बेसिक मिस्टेक्स होती है वो एलिमिनेट नहीं हो पाती है, वो थ्री शीट्स के साथ में बनी रहती है। सारी शीट्स में हम सेम मिस्टेक्स करते हैं। तो आज का फोकस इसी बात पे रहेगा कि जो बेसिक चीज़ें हैं उनको हम किस तरीके से करेक्ट करें, जैसे कि पेंसिल का यूज़ हम कहाँ पर कौन सी पेंसिल करें। जनरली मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स एक ही पेंसिल से पूरी शीट बना लेते हैं या डिफरेंट डिफरेंट पेंसिल्स यूज़ करते हैं, लेकिन देखने में पता ही नहीं लगता कि ये डिफरेंट पेंसिल है, सारा काम एक ही पेंसिल से किया हुआ लगता है। ठीक है, और अलग-अलग तरह की लाइंस होती है तो उन लाइंस को भी वो अलग-अलग तरीके से ड्रॉ नहीं कर पाते हैं, अलग-अलग पेंसिल उनमें यूज़ नहीं कर पाते हैं। तो हम इन सब चीज़ों के बारे में आज डिस्कस करेंगे। अगर आप आईटीआई के स्टूडेंट हैं, डिप्लोमा के स्टूडेंट हैं, पॉलीटेक्निक के स्टूडेंट हैं या फिर आप बीटेक के स्टूडेंट हैं, Engineering Drawing आपके सिलेबस में मिलेगा आपको, एटलीस्ट फर्स्ट ईयर में तो कॉमन रहता है, सभी को होगा, एंड मैकेनिकल वालों को नेक्स्ट ईयर में भी मिलेगा, सेकेंड ईयर में उस उनमें भी उसके मैकेनिकल में रहती है Engineering Drawing. अब बात करते हैं कि सबसे पहले पॉइंट पे आते हैं कि पेंसिल्स कितने तरह की होती है और हम कैसे यूज़ करते हैं। तो अगर बात करें टाइप ऑफ पेंसिल की, तो जैसे कि मैंने यहाँ पर स्क्रीन पे दिखाया है कि जो पेंसिल होती है दो ग्रेड में होती है। ग्रेड्स कौन कौन सी होती है, एक तो होती है एच, एक होती है बी। एच का मीनिंग होता है हार्डनेस। एच किसको रेफर करता है, हार्डनेस को बता हार्डनेस को बताता है। सिमिलरली जो बी होता है वो ब्लैकनेस को शो करता है। ब्लैकनेस मतलब कि कितना डार्क आपकी पेंसिल चलेगी, जितना उसका ब्लैकनेस ज़्यादा है मतलब कि वो उतनी ही डार्क चल रही है। क्लियर। अब अगर बात करें एच ग्रेड वाली पेंसिल्स की, तो ये होती है एच से लेके नाइन एच तक, जैसे कि मैंने यहाँ पर मेंशन किया है एच से लेके नाइन एच तक, मतलब H, two H, three H, four H, इस तरीके से नाइन एच तक ये मिलेगी। अगर बात करें ब्लैकनेस की पेंसिल वाली बी वाली, तो इसमें होगा B, two B, three B, ऐसे करके अप टू सिक्स बी तक आपको ये देखने को मिलती है मार्केट में। अब इनका मीनिंग क्या होता है, जैसे कि मैंने हार्डनेस को शो किया एच से, तो जो एच वाली पेंसिल है वो समझ में आ रही है कि हार्ड होगी, इतना हमें क्लियर है। लेकिन ये एच के आगे मैंने टू लगा दिया तो टू एच हो गया, थ्री लगा दिया थ्री एच हो गया, तो इनका क्या मीनिंग है और कब कब हम इन्हें यूज़ करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इतना समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं आगे। अब H, two H, three H मैंने इस तरीके से यहाँ पर मार्क किया है। अगर हम इस वाली सीक्वेंस में मूव करते हैं, मतलब पहले हम एच पे हैं, फिर हम टू एच की तरफ मूव कर रहे हैं, फिर हम थ्री एच की तरफ मूव कर रहे हैं, तो जैसे जैसे हम आगे की तरफ मूव करेंगे इस डायरेक्शन में, वैसे वैसे हार्डनेस क्या हो रही है, बढ़ रही है। पहले एच के आगे सिर्फ वन था, फिर एच के आगे यहाँ पर टू है, फिर एच के यहाँ पर थ्री है, मतलब जो हार्डनेस है उसका अमाउंट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, डबल ट्रिपल इस तरीके से इंक्रीज हो रहा है, तो हार्डनेस यहाँ पर इंक्रीज होगी। और अगर बात करें ब्लैकनेस की, तो जितना हार्ड आपकी पेंसिल होगी उतनी ही वो लाइट चलेगी, मतलब कि ब्लैकनेस उसकी कम होगी। ब्लैकनेस कम का मतलब क्या है कि जो पेंसिल है वो क्या होगी, लाइट होगी, जो उसका शेड होगा वो क्या होगा, लाइटर शेड होगा। इतना समझ में आ गया। अब नेक्स्ट बात करते हैं जो बी पेंसिल होती है, B two B three B जो हम यूज़ करते हैं, उनका क्या कॉन्सेप्ट है। उसका कॉन्सेप्ट जनरली सिर्फ इतना है कि जैसे जैसे हम इस डायरेक्शन में आगे की तरफ मूव करेंगे, जो बी के आगे यहाँ पर वन लगा है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर थ्री है, इस तरीके से जो डेटा है, जो डिजिट है वो बढ़ रही है, मतलब कि जो ब्लैकनेस का अमाउंट है वो भी क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। क्लियर। अगर ब्लैकनेस बढ़ रही है, पेंसिल बहुत डार्क चलेगी, मतलब कि जो उसकी हार्डनेस है वो क्या है, कम है, मतलब आप बहुत कम एफर्ट लगाओगे, बहुत कम प्रेशर लगाओगे तब भी क्या होगा, वो बहुत डार्क चल रही है, मतलब कि पेंसिल क्या है, सॉफ्ट है। हार्डनेस कम का मतलब क्या हो गया, सॉफ्टनेस ज़्यादा। एक ही बात है, अपोजिट एक दूसरे के, अगर जितना कोई हार्ड कम होगा उतना ही वो सॉफ्ट ज़्यादा होगा। क्लियर। तो हम जो जनरली ट्वेल्थ से पहले पेंसिल यूज़ लेते थे वो कौन सी लेते थे, हम लेते थे एच बी पेंसिल। टेंथ और ट्वेल्थ के पहले जब तक हमने डिप्लोमा या पॉलिटेक्निक या बीटेक में एडमिशन नहीं लिया था, उससे पहले हम एक ही पेंसिल समझते थे, तो वो होती थी एच बी, वो हार्ड भी होती थी और ब्लैक भी होती थी। क्लियर। लेकिन अब जो हम यूज़ करेंगे वो अलग-अलग टाइप की पेंसिल यूज़ करेंगे। अब बात करते हैं हम कौन-कौन सी करें। इतनी सारी पेंसिल्स अगर हम एक साथ ज्योमेट्री बॉक्स में रखेंगे और यूज़ करेंगे, बिल्कुल बिगनिंग लेवल पे हम पढ़ रहे हैं, जैसे कि इंजीनियरिंग में एडमिशन ही लिया है जस्ट, और इतनी पेंसिल्स में तो कन्फ्यूजन रहेगा बहुत। तो हम जो जनरली यूज़ करते हैं जैसे H, two H and three H हम यूज़ करते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैंने इसलिए मेंशन कर दिया क्लियरली कि एच, टू एच और थ्री एच ही हम जनरली यूज़ करते हैं। अगर आप चाहो तो आप फोर एच यूज़ कर सकते हो। कब यूज़ कर सकते हो, जब आप पेंसिल इस तरीके से चलाते हो कि आपका टू एच थ्री एच भी मतलब बहुत एच के सिमिलर ही चल रहा है, तो आप डिफरेंस शो करने के लिए आप फोर एच यूज़ कर लो वहाँ पर, अदरवाइज़ आप H two H three H से भी काम कर लोगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट कि एच पेंसिल होती है वो कहाँ पर यूज़ आती है। अब जैसे कि ये मेन जानना बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये अलग-अलग ग्रेड्स मैंने बता दिए, अब वो हम यूज़ कहाँ कहाँ पर करेंगे, क्योंकि जैसे कि अभी तक अगर ट्वेल्थ टेंथ की पहले की बात करें और हमें कोई ड्रॉ करना है कोई डायग्राम या कुछ भी, तो हम अपना एक पेंसिल निकालते और जो करना है उसी से करते। लेकिन अब Engineering Drawing में हर चीज़ को अलग तरीके से शो करना है, अलग पेंसिल से शो करना है, और ये standard throughout all the sheets आपको मेंटेन रखना है। ऐसा नहीं कि आपके पास आज एच पेंसिल है तो आपने आज सारा काम एच से कर लिया, कल परसों के बाद आपके पास में एच है ही नहीं और आपने फोर एच थी आपके पास में, आपने सारा काम उससे कर लिया, ऐसा नहीं चलेगा। सारी पेंसिल्स होना ज़रूरी है, सारे इंस्ट्रूमेंट होना ज़रूरी है। क्लियर। अब पॉइंट पे आते हैं कि एच का यूज़ कहाँ पर करेंगे।
एच ये ध्यान से समझ लेना क्योंकि इसी में सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है, कुछ भी पेंसिल उठा के कुछ भी करने लग जाते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। तो अब एच की बात करते हैं, तो एच जो है मैंने यहाँ पे लिखा यूज्ड फॉर लेटरिंग, मतलब कि अगर आपको शीट में कुछ भी लिखना है, मतलब आपने शीट बनाई है, आप उसकी डायमेंशन में ट्वेंटी फाइव लिख रहे हो या फिर आप थर्टी लिख रहे हो, कुछ भी इस तरह का डेटा आप पूरी शीट में लिखते रहते हो, या उस शीट का जो नेम है, सपोज करो आपने स्केल्स की शीट बनाई है तो उसका जो टाइटल है स्केल, या कुछ भी आप टाइटल बॉक्स में लिख रहे हो, तो लिखने का काम जब भी आप करोगे तब आपको एच पेंसिल यूज़ लेनी है। एच बी से नहीं लिखना है, सिर्फ एच पेंसिल यूज़ लेनी है। और कब कब यूज़ करेंगे, जब भी आपको कोई ऑब्जेक्ट की विजिबल आउटलाइंस शो करनी है। सपोज करो कि मेरे पास में एक फ़ोन है, सभी के पास में फ़ोन है, ठीक है, मैंने जस्ट एक ऑब्जेक्ट की तरह उसे लिया है अभी। अब इस फ़ोन का मैं बोलूँ कि डायग्राम ड्रॉ करो या इसकी ड्राइंग बनानी है शीट पे, तो जो फ़ोन की ये डायमेंशन होगी, इस तरीके का फ़ोन होता है, या फिर आप इस तरीके से समझ लो, इस तरह का फ़ोन होता है। तो जो मेन डायमेंशन है, जो मेन आउटलाइन है, जो आपको क्लियरली विजिबल है, वो आप किससे बनाओगे, एच से बनाओगे। क्लियर। अब क्या एच से नहीं बनेगा, क्या क्लियरली विजिबल नहीं है, तो अगर मैं फ़ोन को हाथ में लूँ और मैं बात करूँ कि उसका बैक कैमरा मुझे दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, तो ऑब्वियसली नहीं दिखेगा, लेकिन उस ऑब्जेक्ट में एग्जिस्ट करता है और उसको शो करने के लिए आप यहाँ पर डॉटेड लाइन बनाओगे, इस तरीके से आप बैक कैमरा को शो कर, तो वो जो काम है वो आपको एच से नहीं करना है, वो काम आप किससे करोगे, टू एच या थ्री एच पेंसिल से करोगे। तो आगे बढ़ते हैं, एच का कॉन्सेप्ट इतना ही है, ये पता होना चाहिए, याद रहना चाहिए माइंड में। अब नेक्स्ट बात करते हैं आगे की, two H and three H pencil. अब टू एच और थ्री एच जो किसमें किसमें काम आएगा, ये मैंने पॉइंट्स यहाँ पे लिखे हैं। अगर सेंटर लाइन ड्रॉ करनी है, कंस्ट्रक्शन लाइन ड्रॉ करनी है, डायमेंशन लाइन ड्रॉ करनी है, डॉटेड लाइन ड्रॉ करनी है, या डैश लाइन भी बोल सकते हो इसे, इन तरह की जो लाइन्स है इसके लिए हम ये पेंसिल काम में लेंगे। अब इसमें भी टू एच कहाँ पर ले, थ्री एच कहाँ पर ले, वो आगे जैसे जैसे हम वीडियो में बढ़ेंगे कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा। अब बात करते हैं एच बी पेंसिल जो अब तक हम इतने टाइम से यूज़ करते हुए आए थे, उसका क्या रोल है। उसको यूज़ नहीं करना है, उसको सिर्फ एक ही बार यूज़ करना है, एक ही टाइम पे एक ही चीज़ करने के लिए। जब भी आप एरो हेड्स बनाते हो, अगर सपोज़ करो कि ये आपका फ़ोन था, वन सेकेंड, जैसे कि आपका ये आपका फ़ोन था, ये ड्राइंग जैसे कि मैंने अभी बनाई थी आपकी। अब मैं इसकी बोलूँ कि डायमेंशन शो करो, मतलब कि ये कुछ डायमेंशन होगी, ये कुछ डायमेंशन होगी। तो एरो जो हमने बनाया है, पहली बात तो ये गलत है। एरो कैसे बनेगा, इस तरीके से बनेगा। और जो मैंने इसको यहाँ पर डार्क किया है, पूरा ब्लैक पेन से मैंने उसको डार्क किया है, वो आपको पेन यूज़ नहीं करना है, आपको क्या करनी है, एच बी पेंसिल वहाँ पर यूज़ करनी है। क्लियर। तो सिर्फ एच बी पेंसिल का रोल क्या है कि जो arrow head है उसको डार्क करने के लिए, उसको फिल करने के लिए हम काम में लेंगे।
नेक्स्ट चलते हैं अलग अलग लाइंस के बारे में। जनरली हम जो शीट बनाते हैं उसमें हमें सेंटर लाइन भी ड्रॉ करनी होती है, जो ऑब्जेक्ट्स एग्जिस्ट करते हैं लेकिन हमें सामने से दिख नहीं रहे हैं, विजिबल नहीं है, उन्हें भी हमें शो करना होता है। जैसे कि फ़ोन का बैक कैमरा का एग्जांपल दिया था अभी मैंने। तो अलग अलग लाइंस होती है, तो उसका भी एक बार थोड़ा सा बेसिक देख लेते हैं ताकि शीट्स बनाने में दिक्कत नहीं आएगी। कॉन्टीन्यूस थिक लाइन, जैसे कि फर्स्ट मेंशन किया है मैंने कॉन्टीन्यूस थिक लाइन। थिक का मतलब स्टूडेंट्स को मैंने ये करते हुए भी देखा है कि वो अपना पेंसिल लेते हैं और इस तरीके से उसको थिक करने लग जाते हैं, और थिन का मतलब कि वो एक ही बार चलाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। थिक का मतलब कि वो जो यूज़ करोगे वो थोड़ी इस पेंसिल से यूज़ करोगे कि वो दिखे अच्छे से, और थिन का मतलब कि वो लाइट शेड है उसका। क्लियर? तो ये इस तरीके से जो भी करते आया है या करा है अभी तक किसी ने, तो ऐसा ना करे। अब बात करते हैं थिक पेंसिल में क्या करना है। सिर्फ जनरली हमको एच पेंसिल यूज़ करनी है और इस तरह से लाइन ड्रॉ करनी है। मैंने यहाँ पर सब कुछ फ्री हैंड किया है, पेन का यूज़ किया है ताकि वीडियो जल्दी से बने, टाइम कम कंज्यूम हो और आपको क्लियरली विजिबिलिटी हो। आपको जब भी शीट में काम करना है पेंसिल यूज़ करनी है, अपना ड्राफ्टर यूज़ करना है, कुछ भी ड्रॉ करना है, चाहे सर्कल हो चाहे लाइन हो, जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं ईडी के वही आपको यूज़ करने हैं। फ्री हैंड स्केचिंग नहीं करनी है जब तक कि मेंशन ना किया जाए कि फ्री हैंड बनाओ। क्लियर? अब बात करते हैं कॉन्टीन्यूस थिन लाइन की। कॉन्टीन्यूस मतलब थिन लाइन मतलब कि इसी तरीके से आपको ड्रॉ करना है, लेकिन थिन मतलब कि लाइट पेंसिल से यूज़ करना है। लाइट पेंसिल कौन सी होगी? थ्री एच या फोर एच यूज़ कर सकते हो, थ्री एच से भी काम हो जाएगा। अब बात करते हैं डैश लाइन की, जिसे हम हिडन लाइन भी बोलते हैं। जैसे कि अभी मैंने बताया था कि बैक कैमरा दिख नहीं रहा है फ्रंट व्यू में, लेकिन हमें उसको ड्रॉ करना है, तो हम कौन सी पेंसिल से बनाएंगे? टू एच से बनाएंगे और इस तरीके की डैश लाइन होगी। अब डैश लाइन भी क्या करते हैं स्टूडेंट्स, अपनी इच्छा से बस ये डैश बना दिया, सोचते ही नहीं है कि इसके बीच में गैप कितना होगा, ये लाइन की डायमेंशन कितनी होगी, नहीं सोचते। कुछ भी जो दिमाग में आया, जैसे उस टाइम पे हाथ चलता गया वो अपना शीट बनाते गए। वैसा नहीं करना है। पर्टिकुलर डायमेंशन होती है और उसी डायमेंशन को लर्न करना है और वैसे ही through out all the sheets यही डेटा मेंटेन रखना है जो अभी बता रही हूँ मैं। करना क्या है, आपको थ्री की एक लाइन ड्रॉ करनी है। ये जो फर्स्ट लाइन है ये थ्री की है, थोड़ा बड़ा करके बता देती हूँ ताकि समझ में अच्छे से आएगा। ये एक थ्री की लाइन ड्रॉ करी, थ्री एम एम। हर एक डेटा मैं एम एम में यूज़ कर रही हूँ और आप भी एम एम में ही यूज़ करेंगे। इट इज़ ऑब्वियस कि आपने कुछ भी डिजिट लिखी है तो वो एम एम में है, और आप शीट के साइड में आप मेंशन भी कर सकते हैं कि ऑल डेटा इन एम एम। तो थ्री एम एम की लाइन ड्रॉ करी, उसके बाद में आपको वन एम एम का गैप छोड़ना है। वन एम एम का गैप छोड़ने के बाद में आप वापस से थ्री एम एम की लाइन ड्रॉ करोगे, फिर वन एम एम का गैप छोड़ोगे, फिर थ्री एम एम की लाइन ड्रॉ करोगे। इस तरीके से ये डैश लाइन बनती है।
जस्ट एक ट्रिक मैंने निकाली है कि आप इस तरीके से लाइन और उसका गैप मैंने नीचे की तरफ मेंशन कर दिया है, तो आप इस तरीके से याद कर सकते हो थ्री वन थ्री वन, मतलब कि थ्री की लाइन वन का गैप, थ्री की लाइन वन का गैप, और यही पैटर्न चलता रहेगा। तो ये होती है आपकी dash line, short dash line भी बोलते हैं या फिर इसको हिडन लाइन भी बोला जाता है। जो इनविजिबल ऑब्जेक्ट्स होते हैं उन्हें शो करने के लिए हम ये वाली लाइन काम में लेते हैं। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, long chain line. Long chain line जिसे हम सेंटर लाइन भी कहते हैं, उसका जो स्ट्रक्चर होता है वो इस तरीके से होता है जो यहाँ पर मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है। अब इसका भी एक पर्टिकुलर रेशियो होता है, ऐसा नहीं है कि आपने पेंसिल उठाई और आपने बस फ्री हैंड आपका जो जितना समझ में आया इस तरीके से कोई छोटा कोई बड़ा आप बनाते चले गए, ऐसा नहीं है। प्रॉपर मेजरमेंट के साथ होगा। Engineering Drawing में अगर आप कोई भी लाइन ड्रॉ करते हो, कुछ भी ड्रॉ करते हो, तो उसका सबका कोई ना कोई डायमेंशन होगा, मेजरमेंट होगा। बिना मेजरमेंट बिना डायमेंशन के कुछ भी नहीं है यहाँ पर। क्लियर? तो अगर बात करें कि इसका क्या मेजरमेंट होगा, तो मैंने इसकी भी ट्रिक बना दी है, फिफ्टीन वन टू वन फिफ्टीन, यही पैटर्न रिपीट करना है। मतलब कि फिफ्टीन की लाइन ये वाली ड्रॉ करिए, फिर वन का गैप छोड़ा है, फिर टू एम एम की लाइन ड्रॉ करिए, फिर वन एम एम का गैप छोड़ा है, फिर फिफ्टीन एम एम की लाइन ड्रॉ करिए, और यही पैटर्न चलता रहेगा। फिफ्टीन वन टू वन फिफ्टीन, ये आप याद कर सकते हो। या फिर इसका जो साइज़ लिमिट होती है वो ये होती है कि आप फिफ्टीन से थर्टी के बीच में ले लो, गैप छोड़ोगे वन का, फिर उसके बाद में टू से थ्री तक की लाइन ले लो, गैप छोड़ोगे वन का, और फिफ्टीन से थर्टीन तक की लाइन ले लो। लेकिन जितना आप ले, सपोज करो आप यहाँ पर फिफ्टीन की जगह सेवनटीन लेते हो, तो आपका यहाँ पर भी सेवनटीन होगा, आगे भी सेवनटीन ही रहेगा सारे सब चीज़ों में। ऐसा नहीं कि कभी आपने फिफ्टीन का कर लिया, कभी आपने सेवनटीन का कर लिया, कभी आपने ट्वेंटी नाइन का कर लिया, कि लिमिट तो यही है तो कुछ भी यूज़ कर लो। एक सिमिलरिटी मेंटेन करके चलना है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने एक डेटा लिख दिया यहाँ पर, आप यही तरीका डेटा याद कर लो और इसी को आप मेंटेन करके चलो, ये इसी रेंज में बिलोंग करता है। क्लियर? तो ये होती है long chain line, centre line. Centre line का मतलब क्या हुआ कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है और उसका सेंटर आपको शो करना है, अगर बात करूँ कि कोई एक सर्कल है, अच्छे से नहीं बना, कोई एक सर्कल है, अगर इसका सेंटर यहाँ पर है और आपको शो करना है ड्राइंग में, तो आप इस तरह की लाइन नहीं यूज़ करेंगे, ये बिल्कुल गलत है। यूज़ करने के लिए क्या होगा, आप इसी तरह की लाइन यूज़ करेंगे और सेंटर को शो करेंगे, ठीक है। मैंने रफली फ्री हैंड बनाया है, इसलिए डायग्राम ऐसा बनाए, आप बनाएंगे अच्छे से इंस्ट्रूमेंट यूज़ करके तो आपका प्रॉपर बनेगा। क्लियर? अब बात करते हैं आगे और लाइन के बारे में।
Long chain thick at ends, मतलब जो हमने अभी सेंटर लाइन देखी है सेम वही लाइन है, कोई चेंज नहीं है। रेशियो अगर आप देखोगे तो 15 1 2 1 15, वही सेम काम जो वहाँ पर किया था वो यहाँ पर है, लेकिन यहाँ पर क्या है, थिक एट एंड्स, मतलब जो एंड पे होगा वो थिक है। तो थिक का मतलब अगेन ऐसा ऐसा थिक नहीं करना है, क्या करना पड़ेगा, थिक मतलब कि आप उसको डार्क पेंसिल से यूज़ करो। तो जो एंड है, ये वाला एक एंड है लाइन का और एक एंड ये वाला एक एंड है। लाइन कितनी भी लंबी हो सकती है, मैंने सिर्फ दिखाने के लिए छोटी सी लाइन ड्रॉ करी है, आप चाहो तो यहाँ से लेके यहाँ से लेके एक बहुत लंबी लाइन ड्रॉ कर सकते हो। तो जो उसके एंड होंगे हम उसको डार्क करेंगे, क्लियर। तो जो एंड है ये, जैसे कि ये एंड है और ये एंड है एक लाइन का, तो इसको हमने किससे बनाया है, एच पेंसिल से बनाया है। और बाकी जो मिडिल पोर्शन है पूरी लाइन का वो हम किससे बनाएंगे, थ्री एच पेंसिल से बनाएंगे, मतलब कि लाइट रखना है और एच मतलब कि डार्क रखना है। और ये डिफरेंस विजिबल होना चाहिए खुद को जब शीट बना रहे हो। ऐसा नहीं कि आपने दोनों पेंसिल पे इतना प्रेशर लगा दिया कि एच को तो आपने लाइट चलाया हल्के हाथों से और थ्री एच को आपने बहुत ताकत लगा के चलाया, तो दोनों दिखने में सेम लग रही है। तो सेम अगर हुई तो कोई मीनिंग नहीं है, आपको ये डिफरेंस शो करना है कि हाँ पेंसिल अलग अलग है। इसीलिए हम ये H two H three H ये कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हैं, इसीलिए हम ग्रेड्स पढ़ रहे हैं कि जो ड्राइंग है हमें देखते समझ में आ जाए कि कौन सा पार्ट विजिबल है, कौन सा हिडन है, कौन सा मतलब डायमेंशन लाइन है, सब कुछ समझ में आ जाता है देख के। नेक्स्ट बात करते हैं short break line. Short break line का मीनिंग क्या हुआ, इसको बोलते हैं एक तो कॉन्टिन्यूस थिन वेवी लाइन, ये भी इसका नाम है, और आप शॉर्ट ब्रेक लाइन भी बोल सकते हो। ये लाइन होती है फ्री एंड, इसमें आपको कोई मेजरमेंट नहीं लेना है, सिर्फ ये लाइन फ्री एंड है, इसको इस तरीके से आप ड्रॉ कर लेते हो, ठीक है। फ्री एंड मतलब कि कोई इंस्ट्रूमेंट लेके नहीं बना रहे हो, स्केल लेके नहीं बना रहे हो। कहाँ पर यूज़ होती है, अगर सपोज करो कोई एक ऑब्जेक्ट है जिस उसकी लेंथ बहुत ज़्यादा है, आप उसको शीट पे ड्रॉ नहीं कर पा रहे हो, शीट पे जगह कम है, आपको कम जगह में उसे ड्रॉ करना है, तो आपने इसी को क्या कर लिया, इस तरीके से इस ये यहाँ लाइन यहाँ पर यूज़ कर ली और ये लाइन यहाँ पर यूज़ कर ली, और यहाँ पर आप वही सेम डायमेंशन लिख दो वन थाउजेंड एम एम, तो छोटे में ही काम हो गया। आपने यहाँ पर लाइन किस तरीके से यूज़ करी, जहाँ पर एक तो इस पोर्शन पे यूज़ करी है, एक इस पोर्शन पे यूज़ करी है, जहाँ पर मैंने स्टार मार्क लगाए है, अब आप क्लियरली देख सकते हो। क्लियर। तो ये इसका यूज़ होता है, और इसको कहाँ से बनाएंगे हम, थ्री एच पेंसिल से बनाएंगे, बहुत डार्क नहीं बनानी इसे। क्लियर। या थ्री एच या फिर हम टू एच कुछ भी यूज़ कर लो, लेकिन लाइट रखना है थोड़ा। अब बात करते हैं next, long break line with zigzag. ये लाइन बहुत सिंपल है, इस तरीके से आप बनाओगे, बनाओ तो इसका भी प्रॉपर मेजरमेंट होता है। ये वाला जो एंगल होता है 45 डिग्री, ये वाला एंगल जो होता है 45 डिग्री, लेकिन इतना नहीं भी करो, थोड़ा सिमिलरिटी मेंटेन करके आप बना लो तो ठीक है। लाइन कहाँ पर यूज़ होती है, जैसे बड़ी बड़ी डायमेंशंस होती है, आपको शो करना है, कोई रेलवे ट्रैक है जो 25 किलोमीटर है, 20 किलोमीटर है, लेकिन आपको इतना डायमेंशन आप शीट पे तो शो नहीं कर सकते, शीट तो आपकी एक लिमिटेड साइज़ की होती है। तो आपने ये लाइन ड्रॉ कर दी, मतलब कि आप बताना चाह रहे हो कि कोई बहुत लंबी यहाँ पर आगे चीज़ है जिसको आपने इससे शो कर दिया है। बहुत कम काम में आएगी, जो इससे पहले लाइंस पड़ी है वही काम आएगी। ये दो लाइन ऐसे ही एक्स्ट्रा बता रही हूँ। डिटो लाइन का मतलब होता है कि जब भी कोई रिपीटेटिव चीज़ आपको शो करनी है, ठीक है, तो आप डिटो लाइन का यूज़ करोगे। इसका जो रेशियो होता है वो होता है three one three five, three one three five, इस तरीके से चलता जाएगा। अब मुझे 3135 को समझाने की ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि मैं इतना अच्छे से समझा चुकी हूँ कि ये ट्रिक मैंने क्यों बनाई है। तो आपको देख के समझ में आ रहा होगा कि पहले आप 3 की लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर आप 1 का गैप छोड़ेंगे, फिर अगेन आप 3 की लाइन ड्रॉ करेंगे, फिर आपको कितने का गैप छोड़ना है, 5 का गैप छोड़ना है, फिर आप अगेन 3 की लाइन ड्रॉ करेंगे, गैप कितने का छोड़ेंगे, 1 का, एंड अगेन आप 3 की लाइन शो करेंगे। इस तरीके से ये लाइन चलते जाएगी। क्लियर? अब बात करते हैं कि ये था इसका सारा बेसिक। आई होप यहाँ पे सब क्लियर हो गया होगा। अगर कोई डाउट रहता है या और कोई टॉपिक ऐसा Engineering Drawing का जिसमें दिक्कत आ रही है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.